मन एकाग्र नहीं है, बच्चे फोकस्ड अप्रोच के साथ में नहीं है, कंसंट्रेशन का वो लेवल अचीव नहीं कर पा रहे हैं जहां से भीतर एक डेप्थ निकल कर आने वाली हो। आधुनिक युग के साथ में ये परिभाषा बारंबार सुनने को मिलती है और व्यक्ति अलग-अलग फॉर्मूलाज के साथ में चलता हुआ मन को एकाग्र करने का प्रयास करता है। एकाग्र करने की अवस्थाओं की पहली मूलभूत आवश्यकता है भीतर की शांति, कोलाहल से पूर्णतया दूर होकर चलने की अवस्था। जो विचार लगातार साथ में चल रहे हैं उन विचारों से हटकर एक ही बिंदु के ऊपर चलने की जरूरत। हिंदी दिवस के एक दिन पहले हम ये चर्चा आपके समक्ष लेकर उपस्थित हुए हैं। आप ये देखिए कि हमारी भाषा के साथ में अंग्रेजी के शब्द, स्थानीय जो बोली है उसके शब्द लगातार जुड़े रहते हैं और उसी के माध्यम से हम संवाद करने वाले होते हैं। एक महीने के लिए रोज़ पंद्रह या बीस मिनट का ऐसा समय निकाला जाए जहां खुद को ये कहें कि हम एक ही भाषा के साथ में चर्चा करने वाले होंगे। ये प्रयोग अद्भुत है, एक बार जीवन के भीतर आप अपना कर देखें। और उन तीस दिनों तक वो पंद्रह मिनट ऐसे हों जहां अंग्रेजी का एक शब्द भी नहीं आए, यदि सिर्फ हिंदी में बात कर रहे हैं तो स्थानीय भाषा के साथ में है तो हिंदी और अंग्रेजी वहाँ से दूर रखें, उर्दू के शब्द भी वहाँ से दूर रखें और एक भाषा के ऊपर लगातार प्रवाहमान स्तर के साथ में चलने वाले हों। अब आप देखिए कि जो विचार बाय डिफ़ॉल्ट अप्रोच में लगातार चलते हैं वो हटने लगते हैं और व्यक्ति नए शब्द खोजने की प्रक्रिया के साथ होता है, या यूं कह लीजिए कि भीतर जो शब्द बहुत पहले सुने थे उसको खोजने की प्रक्रिया के साथ में वो लगातार कंसंट्रेशन की तरफ होता है। आज जहां पर भी जिस भी व्यक्ति विशेष के साथ में बात करेंगे उसको पूरे तरीके से सम्मान देने वाले होंगे और सम्मान भी शब्दों की सजावट के साथ में लगातार देंगे। अब आप देखिए भाषा किस जादुई स्तर के ऊपर भीतर परिवर्तन लेकर आती है। जो भी मिल रहा है उसे सम्मान की उपमा के साथ में लेकर चल रहे हैं हम। कुछ लोग कह देंगे क्यों चने के झाड़ के ऊपर चढ़ा रहे हो, उन बातों से कोई सरोकार मत रखिए। आज प्रत्येक व्यक्ति जो मिल रहा है भाषा के सौंदर्य के साथ में उसको सम्मान देते चले जाना है और वहाँ से एक अद्भुत स्पंदन भीतर तक निकल कर आने वाला रहेगा और हम नकारात्मकता से, आलोचनाओं से पूर्णतया दूर होते चले जाएंगे। भाषा की जो अवस्था और स्थिति है वो है ही कुछ ऐसी। जब शुरुआती स्तर के ऊपर हम किसी भी भाषा के साथ में जुड़ते हैं, मैं व्यक्तिगत होता हूँ थोड़ा सा और हिंदी भाषा के साथ में चर्चा करता हूँ, उलाहना भी मिलती है, प्रशंसा भी लगातार मिलती है और उसी के साथ में हम निरंतर अपने जीवन को देखने वाले होते हैं। परंतु यकीन मानिए, भाषाई स्तर के ऊपर जब व्यक्ति एक आकर्षण के साथ में होता है तो जिस तरह से माँ सजाती है, संवारती है, जीवन के लिए तैयार करती है, उसी तरह से भाषा वाणी को तैयार करने वाली होती है, विचारों के सामंजस्य को स्थापित करने वाली होती है। ये दुनिया उस मोड़ के ऊपर आकर खड़ी है जहां मौलिक विचारों की कमी है। सारे ही विचार उधारी की खेती के रूप में नजर आते हैं और जब व्यक्ति एक बार मौलिक विचारों की यात्रा की ओर चलने लगता है तो भाषा भीतर ही भीतर उसको एक अलग अवस्था देने वाली होती है। वो अवस्था, वो व्यवस्था एक अलग अर्थ के रूप में होती है। मित्र को, पति को, पत्नी को, आसपास के ऐसे लोगों को जब व्यक्ति निरंतर सम्मान की तरफ लेकर चलता है, अपनत्व जहां है उसका अर्थ ये नहीं है कि सम्मान में कमी आए, वहां पर भी भाषा अपने एक अलग आलोक के साथ में होती है। इसी वजह से हम यदि एकाग्रता के बिंदु की ओर पहुंचना चाहते हैं, मन के भीतर की अवस्थाओं को निर्मल करके कंसंट्रेशन की पीक की ओर चलना चाहते हैं, बच्चों को ऐसे अभ्यास की ओर लेकर जाएं जो कहीं न कहीं भाषाओं के उस रूपक के साथ में जुड़े हो। हलंत क्या है, वहीं पर बिंदु की स्थितियां क्या है, आधे शब्दों का आधार क्या है, स, श, क्ष, क्ष के साथ में फर्क क्या है। एक बार हम इस बात को भीतर तक उतारने वाले हों तो आप देखिए जादुई स्तर निकल कर आता है। अ से अंग तक की जो यात्रा है वो पूर्णतया भीतर अवस्था के साथ में गहराई देती चली जाती है। क से ख ग जैसे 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 शब्दों के उच्चारण के साथ में होंगे, मुख से जो ध्वनि निकल कर आती है वो नाभि तक किस तरह से पहुंचती है, ये भाषाई विज्ञान का अद्भुत स्तर है। और ऐसे प्रयोगों के साथ में जब व्यक्ति होता है, यकीन मानिए जीवन एक अलग झिलमिलाहट के साथ में होता है। तो हिंदी दिवस के पहले एकाग्रता के रूपक में इस भाषा को पूर्णतया अपनाया जाए, जीवन अलग मधुरता को प्राप्त करता हुआ प्रतीत होगा। जो विचार लगातार प्रत्येक दिवस में साथ में चल रहे हैं, इन्वेस्टमेंट को लेकर, लोन के बर्डन को लेकर, ये गाड़ी लेनी है उसको लेकर, नौकरी में परेशानी उसको लेकर, उसको जवाब देना है उसको लेकर, ये सब कुछ हटता हुआ प्रतीत होगा। और मन के भीतर एक बात बारंबार समृद्धि के शीर्ष को लगातार लेकर चलने वाली होगी कि आज हमको एक ही भाषा के साथ चलना है, हमको भाषा के सौंदर्य के साथ में लोगों को सम्मान देना है, और वहीं से अनुपम स्थिति सामने। बहरहाल इन सारी चर्चाओं के बाद और साथ हम आपके समक्ष तेरह सितंबर 2023 का dainik rashifal लेकर उपस्थित हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां सिंह राशि स्थान में, मघा नक्षत्र परिधि आधार बुधवार, तो वहीं भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष चल रहा है। dainik rashifal मेष राशि के साथ में।
पंचम भावस्थ चंद्रमा स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट पॉजिटिविटी के साथ में है। वहीं नौकरी पेशा जीवन में आज बड़े परिवर्तन के आसार आपके सामने नजर आ रहे हैं। मन के भीतर की थकावट तथा शारीरिक स्तर पर भी कोई बोझ है स्वास्थ्य को लेकर तो उसको कामकाज पर बिल्कुल भी हावी नहीं होने दें। आज के दिवस में क्षमताएं सहयोगी बनी हुई है। कुछ महत्वपूर्ण खबरें घर परिवार की ओर से सामने निकल कर आ सकती है जो काफ़ी हद तक संतुष्टि की अवस्थाओं को प्रतिबिंबित करने वाली रहेगी। आप किसी इंटरव्यू की तरफ जा रहे हैं या कोई भी डिसाइसिव मेजर के डिसीजन की ओर जा रहे हैं, आज का दिवस विशेष आपके लिए सार्थकता की अनुपम गतिविधियों को लेकर आ रहा है। शब्द कौशल के साथ में चलती हुई ये यात्रा भी आपको अनूठे सरोकार देने वाली रहेगी और वहीं आज के दिवस में ठहराव की आवश्यकता आपके लिए पूर्णतया बनी हुई है। गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, उनके साथ में जुड़ाव आपका देखते ही आज के दिवस में बनता है। वृषभ राशि, सर्वप्रथम यहाँ हृदय संबंधी रोगों से सावधान रहें। मन के भीतर की घबराहट जो लगातार काबिज थी उसको हटाकर आगे बढ़ने का प्रयत्न करें। इच्छा शक्ति का भाव दूर दूर तक भी नहीं है। प्रबंधन संबंधी कामकाज में धनागमन में वृद्धि के प्रतिमान बहुत अच्छे से नजर आते हैं। सर्वांगीण लाभ की स्थितियों में वृद्धि के प्रतिमान नहीं, परंतु विदेश संबंधी कार्यों के साथ में बेहतरी को आप निरंतर तौर पर महसूस करने वाले रहेंगे। जो भी महानुभाव रिसर्च संबंधी कामकाज में है, पॉजिटिविटी आपके लिए है। आईटी फील्ड के साथ में यदि आपका जुड़ाव है तो जो भी उच्च अधिकारी आदि हैं या किसी भी तरीके के प्रोजेक्ट किया और आप नए सिरे से जा रहे हैं, खुद को रिएक्टिव करने से पूर्णतया बचें। क्रिएटिव फील्ड स्पेसिफिक में डेवलपमेंट्स आपके साथ रहने वाले होंगे। मिथुन राशि, सर्वप्रथम नौकरी पेशा जीवन के साथ में बनी हुई चिंताएं दूर हट रही है। आप निर्मलता के अनंत आकाश तथा संभावनाओं की एक अलग विरासत को अपने साथ में आज लेकर चलने वाले होंगे। आध्यात्मिक तौर पर प्रगति है, इसी वजह से दूरदर्शिता भरे निर्णय अपने साथ में जोड़े जा सकते हैं। माता तथा पिता के साथ में यहाँ वात्सल्यपूर्ण स्थितियां निरंतर तौर पर बढ़ने वाली रहेंगी। आत्मविश्वास आपका चरमोत्कर्ष की ओर काबिज होकर लगातार जीवन यात्रा को आगे बढ़ाता चला जा रहा है। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट काफ़ी हद तक पॉजिटिविटी के एक बेस को लेकर चल रहे हैं, तो वहीं आपके लिए आज के दिवस विशेष में सोच में किसी भी तरीके की रुग्णता नहीं पनपने पाए, ये ध्यान रखिएगा। जो हम यहाँ भीतर की बेहतरी को लगातार अवस्थित करके चल रहे हैं उसको और व्यवस्थित होने दिया जाए तो बेहतरी रहेगी। पारिवारिक जनों के साथ में छोटी-छोटी बातों में किसी भी तरीके की नकारात्मकता को जन्म देने से बचते हैं तो ज़्यादा बेहतरी। कर्क राशि, देखिए यहाँ सुबह की शुरुआत ही ऊर्जावान स्तर के साथ में हो रही है। कुछ बेहतर खबरें आपका इंतजार कर रही है। दोपहर के साथ के संघर्षों के साथ में स्वयं को आत्मसात करते हुए चलिएगा।
निर्णायक मौकों के ऊपर जो कई बार मन के भीतर से नकारात्मकता निकल कर आती है, उसको हटाकर चलने की पूरी पूरी आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। चंद्रमा प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि यहाँ मेटल संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी के साथ में खुद को आप आगे लेकर बढ़ सकते हैं। खुद को मैनेज करते हुए चलिएगा। ये दिन एक अलग जलमिलाहट के साथ में आपको नजर आने वाला रहेगा। और वहीं पर मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़ाव है, कुछ बड़े निर्णय आपका इंतजार कर रहे हैं, किसी भी चेंज की ओर आप जाना चाहते हैं, इस समय की सकारात्मकता आपके साथ। टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में भी आज लिए गए निर्णय की गूंज लंबे समय तक सकारात्मक पक्ष के साथ में आपका स्वागत करती हुई प्रतीत होती चली जाएगी और उसी के साथ में जुड़ना जीवन यात्रा का एक महत्वपूर्ण संबल है। हम चर्चा करते हैं सिंह राशि की, तो सर्वप्रथम आप देखिएगा कि आत्मविश्वास में पुरजोर सिरे के साथ में वृद्धि बनी हुई है। गृहस्थ पक्ष के साथ में जुड़ाव बहुत अच्छे से नजर आता है। ये वो समय अंतराल है जहां मन के भीतर की घबराहट निरंतर तौर पर दूर हटती चली जाएगी। आप अपने लिए जिस एकल बूते के निर्णय को लेकर चलना चाहते हैं, जॉब में परेशानियां हैं, चेंजेस की ओर जाना चाहते हैं, जॉब से बिजनेस की ओर शिफ्टिंग में आज इनिशिएटिव लेना चाहते हैं, उस हिसाब से भी ये समय आपकी भाल के ऊपर विजय रूपी तिलक लगातार करता चला जा रहा है। और वहीं जो फाइनेंशियल बर्डन्स लंबे समय से बने हुए थे उसमें काफ़ी हद तक कमी की अवस्थाएं निकल कर आती हुई प्रतिबिंबित होती है। ये भी याद रखकर चलने का प्रयत्न कीजिएगा कि कहीं ना कहीं जो आज का दिवस है वो आपके लिए पुराने संबंधों के साथ में मजबूती की अवस्थाओं को लेकर आने वाला हो सकता है। इस एक बात के साथ में निरंतर खुद को जोड़ने का प्रयत्न करते चले जाएं। ये भी याद रखें कि आज के दिवस में एक्सपोर्ट संबंधी कामकाज आपके लिए अटमोस्ट लेवल ऑफ पॉजिटिविटी लेकर आ रहा है। जो भी महानुभाव किस रिलेशन के साथ में चल रहे हैं, खुशियों भरे पल आज सप्ताह के मध्य सिरे के साथ में आपकी प्रतीक्षा में है। कन्या राशि, सर्वप्रथम यहाँ खर्चों पर नियंत्रण व्यापारिक जीवन के साथ में रखें। किसी भी व्यक्ति के कहने से खर्चों की आधारशिला को जीवन में बढ़ाना ठीक नहीं। सोच में जो रुग्णता पनपती है, नकारात्मकता जन्म लेती है, उससे हटकर चलने की आवश्यकता है। आध्यात्मिक स्तर पर प्रगति के प्रतिमान आपके साथ लगातार रहने वाले होंगे। ये वो समय है जहां छोटी-छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज आपके लिए विराट सफलता के प्रतिमान को निर्देशित करते चले जा रहे हैं। इस समय अंतराल के साथ में चलते हुए आप अपने भीतर की उत्सुकता को, जिज्ञासा को लगातार बनाकर रखिएगा। लोगों के कहे अनुसार चलने की बजाय स्वयं की खोजबीन के साथ में जीवन यात्रा को देखना अद्भुत अवस्थित अवस्था आपके लिए कही जाएगी। और वहीं पर याद रखें कि आज किसी महत्वपूर्ण कार्य की ओर जा रहे हैं तो डॉक्यूमेंट आदि को कैरी करना बहुत अच्छे से वो आवश्यक रहेगा। सारी पोजीशंस को रीचेक करके बढ़ना ज़्यादा अच्छा।
वहीं हम बढ़ते हैं तुला राशि की ओर। स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट की पॉजिटिविटी सुबह साढ़े नौ बजे से ग्यारह बजे तक बहुत अच्छे से बनी हुई है। इंट्यूशन का बेस फुल एक नोट आपके साथ में है, इसी वजह से जहां पूर्वाभास मिलता है वहां पर आभास को अपने जीवन के भीतर उतारते हुए आगे बढ़ना एक आवश्यक क्रम रहने वाला होगा। यहाँ पर विद्यार्थी वर्ग एकाग्रता के साथ में चल रहे हैं। भाग्य तथा आध्यात्मिक प्रतिबिंब भीतर तक जब अनुगूंज को लेकर चलता है तो कोई दिक्कत और दुविधा व्यक्ति विशेष अपने भीतर महसूस करने वाला नहीं होता। ये वो समय अंतराल है जहां कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस अपने साथ बहुत गहराई से आप बनाकर रखने वाले रहें तथा ये भी याद रखा जाना आपके लिए पूर्णतया आवश्यक है कि आज के दिवस विशेष में कुछ ऐसे कार्यों के साथ में जुड़ें जो जीवन में संतोष की लब्ध प्रतिष्ठित स्थितियों को बढ़ाने वाला क्रम रहता है। वृश्चिक राशि, भागदौड़ भरे स्तर के साथ में खुद को थोड़ा सा रोककर चलने की आज आवश्यकता रहेंगे। मन के भीतर की घबराहट को सबसे पहले हटाने का प्रबंध आप करते चले जाएं। पिता के स्वास्थ्य को लेकर आज ख्याल रखने की आवश्यकताएं हैं, तो वहीं पर भूमि संबंधित कामकाज में जो निर्णय लंबे समय से अटके हुए थे वहां पुनः तीव्रता भरी एक सुखबुगाहट के साथ में खुद को लेकर चलने की जरूरत है। स्टॉक मार्केट हो या फिर कोई भी ऐसे इन्वेस्टमेंट का बेस जहां पर अब आपको आगे बढ़ना ही है, तो स्वयं से भी सलाह लीजिएगा। दुनिया की फैसिनेशन से हटकर जब राहें भीतर की ओर मुड़ती है तो एक अलग प्रभाव हमारे साथ में होता है। और वहीं आज के दिवस में रक्त संबंधी विकारों से संभलने की पूर्णतया आवश्यकताएं आपके लिए बनी हुई है। ये वो समय है जहां शत्रु पक्ष छोटी-छोटी बातों के साथ में हावी हो सकता है। हम बढ़ते हैं धनु राशि की ओर। देखिए, नवम भावस्थ चंद्रमा की वजह से आज के दिवस में हायर एजुकेशन को लेकर डिसीजन पॉजिटिव कहे जाएंगे। जॉब के प्रोस्पेक्ट के साथ में जो अपॉर्चुनिटी सामने आ रही थी परंतु इंतजार करवा रही थी, वहां से भी सकारात्मक पक्ष काबिज है। आपके पुरुषार्थ के साथ में वृद्धि है। ये वो समय जहां लंबे समय से अटकी हुई अवस्थाओं के साथ में पुनः अब आपके लिए तीव्रता के समागम समक्ष निकल कर आ सकते हैं। सिचुएशनल बेसिस के ऊपर अवेयर रहने की रिक्वायरमेंट रहेगी। और वहीं याद रखिएगा कि आत्मविश्वास अपने चरमोत्कर्ष को निरंतर तौर पर जीवन की अभिलाषाओं के साथ में जुड़ता चला जा रहा है। गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, उनके साथ में आज का दिवस विशेष काफी हद तक स्थिरता को देने वाला रहेगा। जो मन के भीतर लगातार कसमसाहट बनी हुई थी, नकारात्मकता के घेरे थे, हम जवाब देंगे ही, समझाएंगे ही, उन सब से हटकर आज अपनी यात्रा को आप देखते चले जा रहे हैं। शनिदेव प्रधान मकर राशि, रिसर्च संबंधी कामकाज में पॉजिटिविटी, कम्युनिकेशन में कन्विंसिंग बेस बहुत अच्छे से बनाकर रखिएगा। ये याद रखें कि किसी भी कार्य के साथ में बहुत अधिक समय तक आपको लगातार श्रम करना पड़ सकता है, उसके बाद में ही वहां से पूर्ति की स्थितियां तथा पूर्णता के आवेग निकल कर आते हैं।
ये वो समय है जहां पर आप जल्दबाजी में कोई भी निर्णय लेने से बचें। एक पक्ष की सोच को सुना और हाथों हाथ दूसरे पक्ष से भिड़ गए, ऐसी अवस्थाओं से आज बचिएगा। अष्टम भावस्थ चंद्रमा की वजह से कई बार ये प्रतिबिंब निकल कर आते हैं और वहीं पर किसी व्यक्ति विशेष के साथ में संबंध आत्मीयता के भाव के साथ में जुड़े हैं तो उस परिभाषा को और गहराई से भीतर तक अवस्थित करने की आवश्यकताएं रहेंगी। यहाँ आज के दिवस में आपको ठहराव की भी पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं। उसी ठहराव के साथ में जीवन यात्रा को लगातार आप देखते चले जाइएगा। शनिदेव की मूल त्रिकोण कुंभ राशि, व्यापारिक जीवन के साथ में आत्मविश्वास में वृद्धि के प्रतिमान बहुत अच्छे से हैं। गृहस्थ पक्ष हो या फिर संतान पक्ष, उनको कामकाज में सम्मिलित करना है तो उस लिहाजा इस दिवस विशेष को आपके लिए काफी हद तक सकारात्मक स्तर पर देखा जाएगा। कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज हो, रियल एस्टेट की पोजीशंस हो या वकालत संबंधी स्थितियां, नए से नए स्तर के आधारभूत क्रम आपके समक्ष आ रहे हैं। पूरी ही ऊर्जा के साथ में जीवन यात्रा को उस ओर देखने की आवश्यकताएं आपके लिए रहेंगी। और इस बात पर भी गौर करें कि यहाँ आज कुछ स्तर पर आपके लिए जो सकारात्मकता भरी खबरें होती है, जीवन के साथ में नवीन झिलमिलाहट होती है, वो लगातार संप्रेषित होती चली जाएगी। उसमें कोई भी रुकावट तथा बाधा का केंद्र बिंदु मौजूद नहीं है। और वहीं भीतर तक खुद को शांत चित्त करके आगे बढ़ने का प्रयत्न करते आप चले जाइएगा। मीन राशि की ओर बढ़ते हैं। देखिए, षष्ठ भावस्थ चंद्रमा की वजह से सबसे पहले स्वास्थ्य के प्रति सजग रहें। खान पान पर नियंत्रण की जरूरत है। कई बार व्यक्ति जिह्वा के लालच के साथ में चलता हुआ अपने खान पान को बिगाड़ देता है। अपच से संबंधित समस्याएं घेर सकती है। निर्णायक मौकों पर आत्मविश्वास की कमी है, उससे संभलिएगा। फाइनेंशियल बर्डन जो लंबे समय से बने हुए थे, किसी व्यक्ति को टालना ठीक नहीं। स्पष्ट जवाब दें, उसमें भी नम्र रहें, ये जरूर आवश्यक है। और वहीं जो आप डिसिप्लिन के साथ में चलते हैं तो आज का दिवस विशेष आपके लिए सफलता के आधारभूत क्रम को निरंतर तौर पर रचता चला जाएगा। और वहीं किसी भी तरीके के बहकावे में आने से आप स्वयं को कामकाजी जीवन के भीतर रोकते चले जाइएगा, ये भी प्रमुख निवेदन आपसे करना चाहेंगे। इस दिवस की सबसे बड़ी आभा यही है कि आप संतुष्टि के साथ में जीवन यात्रा को लगातार देखते चले जाएंगे। संघर्षों के बाद में भीतर की जो गुंजाइशें हैं वो कोलाहल को शांत करती चली जा रही है। जो भी महानुभाव टेक्सटाइल संबंधी कामकाज में है उनके लिए ठीक ठाक स्तर की स्थितियां बनी हुई। तो ये था तेरह सितंबर दो हज़ार तेईस का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होने का प्रयत्न करते रहेंगे। धन्यवाद तथा कोटिशः आभार।